नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 5G Duniya Study news channel के ऊपर। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं आर्मी के द्वारा जो हेड क्वार्टर है उनके द्वारा CSBO जो रिक्रूटमेंट निकाला गया है उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अब जो आर्मी के द्वारा जो सिविलियन जो स्विच बोर्ड होता है उनके द्वारा हेड जो ऑपरेटर होता है उनके पदों के ऊपर नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। आवेदन है वो 8 अप्रैल से शुरू होंगे। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है वो 8 अप्रैल से आवेदन कर सकता है। अब इसमें जो फॉर्म भरेगा उसके लिए योग्यता क्या रखी गई है, आयु सीमा क्या रखी गई है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अब चलते हैं हमारी बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर जो वैकेंसी डिटेल है वो किस प्रकार से हैं और सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब हमारी स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, वहाँ पर बताता हूँ आपको पूरी जानकारी। तो दोस्तों आ चुके हैं आप बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। आर्मी के द्वारा जो हेड क्वार्टर के अंदर जो वैकेंसी निकाली गई है, CSBO recruitment निकाला गया है, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अब जो इनका बोर्ड है इस भर्ती को जारी किया गया है इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है। इसमें पोस्ट रखी गई है सिविलियन जो स्विच बोर्ड होता है Operator CSB, इसमें पद रखे गए हैं। आगे चलते इसमें बात कर लेते हैं जो टोटल वैकेंसी है वो कितनी रखी गई है। अब आर्मी हेड क्वार्टर के लिए जो वैकेंसी रखी गई है, CSBO के लिए जो वैकेंसी रखी गई है, 56 पद निकाले गए हैं टोटल। जॉब लोकेशन है ऑल इंडिया का कैंडिडेट है वो आर्मी के लिए अप्लाई कर सकता है। जो आर्मी की भर्तियां आती है वो ऑल इंडिया के लिए निकाली जाती है, तो ऑल इंडिया का जो भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है। आगे इसमें बात कर लेते हैं इनके अप्लाई करने की डेट है वो कब से है। फॉर्म भरने की डेट है वो 8 अप्रैल 2023 से इनके आवेदन है वो शुरू हो जाएंगे। 8 अप्रैल से इनके आवेदन शुरू हो जाएंगे। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 7 मई 2023 रखी गई है, यानी इनके फॉर्म है शुरू नहीं हुए, 8 अप्रैल है, 2 दिन बाद इनके फॉर्म शुरू हो जाएंगे और लास्ट डेट है वो 7 मई 2023 रखी गई है। इस प्रकार से थी अप्लाई करने की और लास्ट डेट। और आगे चलते हैं एज लिमिट की बात कर लेते हैं, एज लिमिट है वो किस प्रकार से रखी गई है। अब army headquarter south command civilian switch board operator भर्ती 2023 के लिए जो न्यूनतम आयु है 18 वर्ष से लेकर अधिकतम 25 वर्ष तक का जो भी स्टूडेंट है वो अप्लाई कर सकता है इस भर्ती के लिए। इस भर्ती में आयु की गणना होगी वो 7 मई 2023 को आधार मानकर की जाएगी। इसके अलावा जो भी कैंडिडेट है जैसे ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, एससी हो गया और आरक्षित वर्गों के सरकार के द्वारा नियम अनुसार आपकी आयु सीमा में छूट दी जाएगी। तो वैसे 18 से लेकर 25 ईयर का स्टूडेंट है वो अप्लाई कर सकता है। बाकी जो कैंडिडेट है ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी हो गया, उसको सरकार के द्वारा आयु सीमा में छूट दी जाएगी फॉर्म भरने के लिए।
आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस कितनी रखी गई है। Application fees general OBC WS के लिए किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। एप्लीकेशन एसएसटी के लिए भी किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं रखा गया है। बिल्कुल आपके लिए फॉर्म में फ्री में भरा जाएगा। आर्मी के द्वारा जो वैकेंसी निकाली गई है, वैसे आर्मी के द्वारा जो भी वैकेंसी निकाली जाए उस जाती है उसमें किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं रखा जाता है। आपका पेमेंट है फॉर्म है वो ऑनलाइन माध्यम से भरा जाएगा। अब यहाँ पे वैकेंसी और योग्यता की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो पोस्ट है सिविलियन स्विच बोर्ड होता है, Operator CSBO उनके द्वारा इसमें पद निकाले गए हैं आर्मी के द्वारा, हेडक्वार्टर के द्वारा। इसमें जो वैकेंसी रखी गई टोटल छप्पन पद रखी गई। यूआर के लिए पंद्रह है, एससी के लिए नाइन है, एसटी के लिए फाइव है, ओबी ओबीसी के लिए इलेवन पद निकाले गए हैं और यूआर डब्ल्यू एस के लिए छः पद है, यूआर पीडब्ल्यूडी के लिए दो पद है, यूआर ई एस एम के लिए पाँच पद निकाले गए हैं। टोटल मिलाए गए छप्पन पद, इस छप्पन पद निकाले गए हैं टोटल मिला के इस वैकेंसी। अब इसमें योग्यता है टेंथ पास रखी गई है आपके पास, आपको एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, पीबी अक्स बोर्ड से आपने कर रखा है और टेंथ पास आपको एक्सपीरियंस या टेंथ पास कर रखे तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं किस प्रकार से रखा गया है इस भर्ती का। सिलेक्शन प्रोसेस है, सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम है, सीबीटी ऑनलाइन एग्जाम लगेगा, उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जामिनेशन। तो इस प्रकार से ये सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है आर्मी हेडक्वार्टर के द्वारा जो वैकेंसी निकाली गई है। अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ ही बेल आइकन को ऑन करना ताकि जो भी आने वाली भर्ती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके।